हेलो फ्रेंड्स, एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study26 पे। और आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे b.a 2nd semester के जो भी बच्चे होंगे जिन्होंने geography को लिया होगा, एम आई सी, एम डी सी या किसी भी रूप में, mjc के रूप में, तो आपके सिलेबस में फर्स्ट यूनिट में ही चर्चा है बच्चों कि vayumandal ki sanrachna और वायुमंडल का संगठन। तो इससे पहले के वीडियो में हमने वायुमंडल के संगठन के बारे में बता दिया था। अब यहाँ से हम लोग vayumandal ki sanrachna के बारे में जानेंगे कि आखिर स्ट्रक्चर ऑफ जो है हमारा Atmosphere, उनके बारे में बारे में जानने के लिए हम लोग क्या बेसिक चीज़ें जाननी है पहले उन चीज़ों पे चर्चा करेंगे, फिर इनके बारे में हम लोग बताएंगे आपको कि कौन-कौन सी संरचना है, उन चीज़ों को हम लोग बारीकी से देखते चलेंगे। ठीक है, तो अगर आप नए होंगे हमारे चैनल पे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा वीडियो को और शेयर ज़रूर कीजिएगा अगर वीडियो पसंद आए तब। चलिए बिना विलंब किए इन चीज़ों को समझते हैं। ठीक है, देखिए पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि वायुमंडल के संगठन के बारे में, कि आखिर वायुमंडल में क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं, उन चीज़ों के बारे में हमने चर्चा किया था। तो वहीं आपको बताया था कि देखिए जब पृथ्वी की उत्पत्ति यानी कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति आप जब जानते हैं बच्चों, आपने पहले पढ़ा होगा, फर्स्ट सेमेस्टर में ही आपके टॉपिक में था कि फर्स्ट सेमेस्टर में आपको पढ़ना था ब्रह्मांड की उत्पत्ति यानी यूनिवर्स के बारे में आपको पढ़ना था। तो आप जानते हैं, थोड़ा सा वहाँ पे हम आपको बता दें कि देखिए ब्रह्मांड की उत्पत्ति जब हुई ना बच्चों, मान लीजिए एक केंद्र के रूप में पूरा ब्रह्मांड था, उसमें विस्फोट हुआ, कहा जाता है कि एक विस्फोट हुआ जिसको बिग बैंग की थ्योरी के रूप में आप पढ़िएगा, पढ़े होंगे, तो उसी तरह बिग बैंग की घटना हुई और उसके बाद क्या होता है, ब्रह्मांड की सारी चीज़ें एक जगह से दूसरी जगह फैलती चली गई, यानी कि अलग जगह पे छूटता गया, यानी कि छोटे-छोटे कणों में वह अलग-अलग जगहों पे बढ़ता गया। उसी में एक ग्रह था, यानी कि 8 ग्रह का निर्माण हुआ उसके बाद, तो उसी में एक ग्रह होता है बच्चों पृथ्वी। तो पृथ्वी जो होती है ना, अब इसी के बारे में आप देखिए, पृथ्वी के चारों ओर क्या होता है ना, जब ये बन के तैयार होती है, यानी कि पृथ्वी जो ग्रह एक स्वतंत्र रूप में होता है ना, तो उसके चारों ओर क्या होता है कि आप देखिएगा एक टेम्परेचर, मतलब कि गर्म टेम्परेचर होता है, ठीक। और आरंभ में पृथ्वी जो होती है ना एकदम लाल तख्त तप्त मतलब गोले के रूप में होती है। जैसे कि आप इसको इमेजिन इस तरह करिएगा कि कोई आलू को आप लीजिए, उसको बॉयल कीजिए प्रेशर कुकर में, जब उसको ये बॉयल कर लीजिएगा तो देखिएगा कितना वो गर्म होता है। ठीक वैसे ही पृथ्वी थी पहले और अभी भी वैसी ही स्थिति है पृथ्वी की, ठीक है। तो वो जो पृथ्वी थी ना बच्चों, जो पृथ्वी जिसमें हम लोग रह रहे हैं, तो उसके बाद क्या हुआ, धीरे धीरे ये ठंडा होता गया और ठंडा होता गया ना, तो धीरे धीरे इसके चारों तरफ, यानी चारों तरफ हमने पहले भी बताया था कि एक छोटी और मोटी परत, यानी कि छोटी नहीं बल्कि बोलिए तो एक मोटी परत पूरा जमा हो गया इसके चारों तरफ, और यही परत को हम लोग बोलते हैं वायुमंडल, यानी कि इसको बोलते हैं Atmosphere, समझे। और इसी Atmosphere के अब हम लोग क्या देखेंगे इस वीडियो में कि Atmosphere में आखिर कौन-कौन सी चीज़ें पाई जाती है, उसको हमने पहले भी करा दिया, उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी बता दिए। अब देखिए यहाँ पे क्या समझना है आपको कि आखिर इस Atmosphere में कौन-कौन सी परत है, आपको यही पढ़ना है, structure of atmosphere, यानी कि इस वायुमंडल में कौन-कौन सी परत पाई जाती है, इन्हीं चीज़ को देखेंगे, ठीक है। तो ये परत जो होती है ना बच्चों, चारों तरफ से इसी तरह गोल गोल घूमी हुई है कि पृथ्वी के चारों तरफ ये परत पाई जाती है। और हमने पहले भी बताया था कि ये वायुमंडल का निर्माण जो हुआ है पृथ्वी के चारों ओर, तो वो गुरुत्वाकर्षण बल के कारण हुआ है। पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही ये जो चारों तरफ से एयर है ना, इसके तरफ अट्रैक्ट है, यानी कि इसी के तरफ आकर्षित है। इस बात को भी ध्यान में रखना है आपको, ठीक है। तो अब देखिए कि Atmosphere में आपको पढ़ना क्या है, तो इसमें पांच लेयर है बच्चों, जो कि इस तरह है, जो कि आपके स्क्रीन पे अभी दिख रहा होगा। ये जो पहला लेयर है ना, जो आप देख रहे हैं ग्रीन वाला, तो इसको बोलते हैं क्षोभ मंडल। इसी तरह का लेयर है ये बच्चों, फैला हुआ पट्टी के रूप में, और यही पट्टी जो आपको दिख रहा है इसी तरह ये पूरा घुमा हुआ है, ठीक है। तो इसी तरह की ये पट्टियां हैं, चारों तरफ से घुमी हुई हैं और पृथ्वी के चारों तरफ इसी सदृश पट्टियां फैली हुई है। तो इसके पांच नाम हैं और उन पांचों नामों को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। यहाँ से पहला क्वेश्चन यहीं से बनेगा कि आप उन पांचों नामों को जानते हैं कि नहीं, पहले उन्हीं चीज़ों को याद रखिएगा। पहले उन पांचों नामों को देखिए। पहला है क्षोभ मंडल, दूसरा है समताप मंडल, जिसको समताप मंडल बोलते हैं, पहला क्षोभ मंडल बोलते हैं। तीसरा जो आपके पास है मध्य मंडल, उसको बोलते हैं बच्चों, तो मध्य मंडल याद रखिएगा कि तीसरा लेयर मध्य मंडल है। चौथा है आयन मंडल, इसी को बोलते हैं बाह्य मंडल, और पांचवा है बहिर्मंडल। तो ये पांच लेयर हैं, ठीक है। अब इनको एक एक करके पढ़ेंगे कि आखिर उन मंडल में कौन-कौन सी चीज़ें पाई जाती है। तो सीधा मतलब ये समझिए, अभी तक जो मेन जो चीज़ हम बताना चाह रहे थे कि पृथ्वी आरंभ में क्या थी, वो लाल गोले के तरह थी, वो यानी बहुत गर्म थी। उसके चारों ओर क्या हुआ, धीरे धीरे गैसों का पुंज बिछता गया, यानी कि गैस पाए जाने लगे, उसके चारों तरफ एक लेयर बना गैस का, और उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वायुमंडल। और वायुमंडल जो है ना पांच मंडल में बटा हुआ है। तो यानी कि सीधा मतलब ये समझिएगा ना बच्चों, धीरे इसको इस तरह समझिए, ये जो वायुमंडल है ये पांच भाग में बटा हुआ है। जैसे कि मान लीजिए कि कोई आपका स्कूल होगा, उसमें आप देखिएगा हिस्ट्री का अलग कोई सेक्टर होगा, ज्योग्राफी का अलग, पॉलिटिकल साइंस का अलग, तो ठीक वैसे ही वायुमंडल का भी पांच सेक्टर हैं। तो उन पांचों सेक्टर का नाम क्या है, तो पहला क्षोभ मंडल, दूसरा समताप मंडल, तीसरा मध्य मंडल, चौथा बाह्य मंडल और पांचवा बहिर्मंडल। ये नाम इसी तरह याद रखिएगा। अब देखिए आपसे जो है मेन चीज़ अब जो यहाँ से शुरू होती है कि ये किस आपसे पूछेगा कि क्षोभ मंडल की क्या विशेषताएं हैं, तो उन चीज़ों को अब देखिए बारी-बारी से हम पढ़ने और समझने का प्रयास करते हैं। तो चलिए, पहला है क्षोभ मंडल। तो आखिर क्षोभ मंडल में क्या-क्या चीज़ें पाई जाती है उन चीज़ों को देखिए। तो देखिए क्षोभ मंडल क्या है बच्चों, जैसे जैसे हम लोग ये जो आपका पृथ्वी है इसके पहले परत यानी कि यहाँ से ऊपर उठते हैं, यानी पृथ्वी जिस पे आप रह रहे हैं ना उससे ठीक ऊपर जाइएगा, कितना ऊपर तो हम वह भी बता दें कि आप आठ सोलह से अठारह किलोमीटर, यानी कि देखिए ये पृथ्वी है हमारा, इससे जैसे ही सोलह से अठारह मीटर ऊपर किलोमीटर ऊपर जाइएगा तो वहाँ तक के एक भाग को उसको बोलते हैं क्या जानते हैं, इसी का नाम है क्षोभ मंडल। तो क्षोभ मंडल किसको बोलते हैं बच्चों? तो पृथ्वी के सतह से लेकर अठारह, सोलह से अठारह किलोमीटर तक की ऊंचाई को हम लोग क्या बोलते हैं? क्षोभ मंडल बोलते हैं। तो आखिर क्षोभ मंडल में होता क्या क्या है, उन चीज़ों को आप देखिए। तो देखिए क्षोभ मंडल में क्या होता है बच्चों, जैसे जैसे पृथ्वी के ऊपर हम लोग जाएंगे ना, उसमें क्या होता है, उसमें तापमान घटता जाता है। यानी कि सीधा समझिए कि पृथ्वी से ऊपर जैसे जैसे हम लोग जाएंगे कहाँ तक, यानी एक से अठारह किलोमीटर तक की दूरी तक, यानी जहाँ पे आप हैं वहाँ से अठारह किलोमीटर तक की ऊपर की दूरी तक आप जाइएगा तो वहाँ पे तापमान घट जाता है। और वहीं पे तापमान जब घट जाता है ना बच्चों, तो यह पृथ्वी का सबसे निकटतम स्तर होता है। कौन? क्षोभ मंडल को बोला जाता है कि यह पृथ्वी का सबसे निकटतम स्तर होता है। ठीक है, देखिए पहला विशेषता इसका यही है कि तापमान इसमें घटेगा, फिर आगे के मंडल में देखिएगा वो कांस्टेंट रहेगा, फिर जब तीसरा मंडल हम पढ़ाएंगे तो वहाँ पे देखिए बढ़ने लगेगा। तो वो चीज़ धीरे धीरे आप समझिएगा। पहला मंडल का ये समझिए कि क्षोभ मंडल जो है पृथ्वी का सबसे निकटतम मंडल होता है। ये कहाँ से भाई? तो ये सोलह से अठारह किलोमीटर तक की, यानी पृथ्वी के जो सतह है वहाँ से सोलह से अठारह किलोमीटर तक की ऊंचाई तक ये फैला हुआ मंडल होता है। यह पृथ्वी का सबसे निकटतम मंडल होता है। इसमें वायु का घनत्व, यानी वायु का घनत्व का मतलब होता है बच्चों डेंसिटी ऑफ जो है ये विंड, या इसको बोलते हैं एयर, इसका घनत्व जो होता है ना ये बहुत ज़्यादा होता है यहाँ पे। जैसे कि घनत्व क्या होता है इसको समझा देते हैं। मान लीजिए एगो आपके पास बाल्टी है और उस बाल्टी में आपको पानी भरना है मान लीजिए, या नहीं तो आप सीधा मान लीजिए ये एक आपके पास बैलून है, इस बैलून में आप देखिएगा पूरा हवा भर दीजिएगा तो ये फूल जाता है। तो ठीक वैसे ही इसमें जो होता है ना वायु का घनत्व यानी कि पूरा बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि यहाँ पे वायु के कण एक दूसरे के बहुत निकट होते हैं। ठीक है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। दूसरी इसकी जो विशेषता महत्वपूर्ण है कि इस मंडल में ही आपसे पूछेगा कि मौसम, मौसम की सभी घटनाएं, यानी कि जो आप देखते हैं कि बादल हुआ या फिर वर्षा हुआ, आंधी हुआ, तूफान हुआ, ये सब जो आता है जिसको आप देख पाते हैं कि तूफान जो आता है हम लोग के पास, या फिर आंधी की स्थिति जो आती है, या फिर बादल जो बनता है, या फिर जो देखिएगा वर्षा होती है, ये सब कहाँ होती है? तो आपसे पूछेगा पहला तो ये बोलिए क्षोभ मंडल में होता है। क्षोभ मंडल में ही वर्षा, आंधी, तूफान, मौसमी जितनी भी घटनाएं हैं वो घटित होती है, पहली बात। दूसरी, इसी मंडल में इसी प्रकार के बादल भी बनते हैं, यानी कि जितने भी प्रकार के बादल होते हैं ना वो इसी मंडल में बनते हैं, और कुछ बादल जो अपवाद हैं वो अन्य मंडल में भी बनते हैं, जिसके बारे में हम आगे बता देंगे, अभी सब्र रखिए। लेकिन इतना याद रखिएगा, आपसे पूछेगा कि सभी प्रकार के बादल कहाँ बनते हैं या मौसमी घटनाएं कहाँ होती है, तो क्षोभ मंडल में। क्षोभ मंडल की सीधी बातें ये याद रखिएगा, जितना याद रखने वाली बातें हैं उसको एक मिनट में आप समझिए ये ये जो हमारा पृथ्वी है, पृथ्वी के सबसे निकटतम भाग को हम लोग क्षोभ मंडल बोलते हैं। ये हमारे पृथ्वी से 16 से 18 किलोमीटर तक के ऊंचे क्षेत्र में पाया जाता है। उसके बाद क्षोभ मंडल के बारे में ये ध्यान रखिएगा, क्षोभ मंडल में ही मौसम की सभी घटनाएं होती है, जैसे वर्षा होना, बादल बनना, मौसम में परिवर्तन होना, ये सभी चीज़ें यही क्षोभ मंडल में होती है। तो इस बात को ध्यान में आपको रखना है। इतनी चीज़ें अगर याद रख रहे हैं तो क्षोभ मंडल की सारी चीज़ें, महत्वपूर्ण चीज़ें जो है उसको हमने बता दिया, उसको आप ध्यान में रख लीजिएगा। उसके बाद आ जाइए दूसरा मंडल जो होता है ना बच्चों, उसको बोलते हैं हम लोग क्या, समताप मंडल। तो दूसरा मंडल मतलब हो गया समताप मंडल। तो उसका क्या है, वो कहाँ तक ऊंचाई पर है, तो ये 50 किलोमीटर तक की ऊंचाई तक है। यानी कि आपको सीधा हम ये बता दें कि देखिए ये जो पहला मंडल था ये पृथ्वी के सतह से कितना ऊंचा था, तो 18 किलोमीटर ऊंचा था, और इसको क्या बोले थे हम, समताप मंडल। दूसरा जो मंडल है ये क्षोभ मंडल है, जो कि 50 किलोमीटर तक ये ऊंचा है, यानी कि पृथ्वी की सतह से नहीं होकर ये, ये जो 18 किलोमीटर से 50 किलोमीटर तक का दूरी का ये जो भाग है ना, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, समताप मंडल बोलते हैं। तो आखिर समताप मंडल में कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं, उन चीज़ों को देखिए और उसमें क्या-क्या महत्व की बातें हैं उन चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिए। इसमें जो होता है ना, तापमान स्थिर होता है, यानी कि ना तो बढ़ता है ना घटता है, इसमें एकदम कांस्टेंट रहता है। और वहीं हम आपको बताए थे किसमें, तो भाई क्षोभ मंडल में क्या बताए थे कि तापमान जैसे जैसे ऊपर जाइएगा वैसे वैसे गिरता जाएगा। यानी कि आप पृथ्वी से, आपको हमने बताया था कि 18 किलोमीटर तक की ऊंचाई तक आप जैसे जाएंगे तो वहाँ पे तापमान गिर जाएगा, लेकिन समताप मंडल में ये होता है कि तापमान कांस्टेंट रहता है, ठीक है। समताप मंडल की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता ये है बच्चों, इसमें ओजोन परत पाया जाता है, जिसको ओ थ्री भी बोलते हैं। तो ये एकदम याद कर लीजिएगा, एकदम पूरा दिमाग में आपका रहना चाहिए कि समताप मंडल में ही ओजोन परत पाया जाता है। और ओजोन परत का क्या काम होता है हमने पहले भी बताया था पहले वीडियो में, अगर उसको आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ आप देख लीजिएगा, हमारे चैनल पे ही उसके प्लेलिस्ट को हमने बना दिया है ये ज्योग्राफी का, तो वहाँ पे आप देख लीजिए, ठीक है। तो समताप मंडल में बच्चों क्या होता है, ओजोन परत पाया जाता है। और ओजोन परत क्या करता है हमारे लिए, ये देखिए मान लीजिए पृथ्वी है, ये हो गया आपका क्या, कौन, तो क्षोभ मंडल, दूसरा हो गया समताप मंडल, और इसी मंडल में हमने आपको बताया क्या, तो ओजोन परत पाया जाता है। ये मान लीजिए इस तरह का परत एक है जो कि क्या करता है जानते हैं, ये जो हमारी सूर्य है ना, सूर्य से निकलने वाली जो भी हानिकारक किरणें हैं, यानी पराबैंगनी किरण निकलती है सूर्य से, समझे, तो वो जो किरण यहाँ पे आती है ना, यहाँ पे समताप मंडल में, और यहीं पे जो ओजोन परत पाया जाता है बच्चों, तो ये क्या करता है ओजोन परत, उस जो सूर्य से आने वाली जो वो किरणें हैं उसको यहाँ पे सोख लेता है, यानी यहीं ख़त्म कर देता है। और अगर मान लीजिए ये जो ओजोन परत से आने वाली जो बाद में अगर ओजोन परत के नीचे भी आ जाती वो पराबैंगनी किरण जो हमारे पृथ्वी पे अगर पहुँच जाए ना बच्चों, तो इससे क्या होगा जानते हैं, इससे यही होगा कि हमें त्वचा कैंसर हो सकता है, यानी स्किन कैंसर की बीमारी हो सकती है। ये इतनी खतरनाक होती है जो कि सूर्य के प्रकाश में ही निकलती है, यानी कि जो सूर्य का लाइट होता है ना उसी में ये निकलती है पराबैंगनी किरण, जिसको क्या करता है ओजोन परत, ओजोन परत जो है हमारे वायुमंडल में वो उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, यानी सोख लेता है। अगर नहीं सोखे तो वो नीचे भी आ जाएगा और हमारी पृथ्वी पर आके अगर वो आ जाए और हम लोग कहीं भी धूप में निकलिएगा और वो लाइट हमारे शरीर पे पड़ेगा ना तो हम लोग को स्किन कैंसर हो सकता है, जिससे हमारी मदद करता है या बचाने का काम करता है। कौन करता है बच्चों? तो ओजोन परत करता है। आपसे यही क्वेश्चन पूछेगा कि ओजोन परत का काम क्या है, तो आप बोलिएगा कि हमें ये सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से बचाता है और हमें त्वचा कैंसर जैसे बीमारियों से भी बचने, बचाने का कार्य करता है। दूसरी इसमें बातें ये याद रखिएगा कि ओजोन परत जो है ये समताप मंडल में पाया जाता है और सम, समताप मंडल की और अन्य बातें जो है उसको अब देखिए। इसमें क्या होता है बच्चों, इसी में जहाज़ वगैरह जो उड़ता है ना, आप जो देखते हैं आकाश में जहाज़ उड़ते हुए, वो आपको लगता होगा बहुत निकट है, लेकिन बहुत निकट इसलिए नज़र आता है ना चूँकि वो आपको वायुमंडल एकदम साफ है, इस वजह से आपको निकट आता है। अगर मान लीजिए कि अगर वायुमंडल में भी इस तरह की कोई चीज़ें होती जो कि आपको दिखाई नहीं पड़े आगे की बातें, आगे की चीज़ें, तो आपको क्या दिखता? आप खुद ही सोचिए, अपने घर के आगे आप खड़ा हो जाइए, वहाँ से देखिएगा, हो सकता है कि आपको एक किलोमीटर तक की दूरी, दूरी तक आप देख सकते हैं नीचे आप देखिएगा तो। लेकिन अगर वही आप देखिएगा कि घर के एक किलोमीटर के आगे आप नहीं देख पाइएगा, इसका रीज़न है कि यहाँ पे घर द्वार और भी चीज़ें बनी हुई है या पेड़ पौधा है तो आपको नहीं दिखने को मिलता आगे। तो ठीक वैसे ही अगर हमारे वायुमंडल में भी ऐसी चीज़ें होती तो क्या आपको दिखता ऊपर? नहीं दिखता। ये वायुमंडल साफ है इसीलिए आपको ये चीज़ें दिखती है। और आप देखिएगा ये जो वायुयान या फिर आप जो जहाज़ वगैरह जो उड़ते हुए देखते हैं ना, तो यही समताप मंडल में उड़ता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। और ये समताप मंडल कितना है बच्चों, तो ये पृथ्वी से 50 किलोमीटर तक की ऊंचाई को हम लोग क्या बोलते हैं, समताप मंडल। ठीक है, इतनी चीज़ें याद रखनी है इससे रिलेटेड। और अन्य चीज़ें भी। अब देखिए मध्य मंडल क्या होता है, इसको अब देखिए, हमने पांच मंडल की बातें की थी, उसमें आपको हमने बताया पहला क्या होता है भाई, तो पहला हो गया आपका क्षोभ मंडल। देखिए रिवीजन हम कराते जा रहे हैं इसीलिए आपको याद करने की आवश्यकता नहीं होगी। दूसरा समताप मंडल, तीसरा आपका क्या हो गया बच्चों, तो तीसरे मंडल को हम लोग क्या बोलते हैं, फिर से बोलिएगा मध्य मंडल। यानी कि मध्य मंडल क्या होता है बच्चों, ये जो है ना आपको हमने पहले बताया पहला मंडल क्या होता है, 16 से 18 किलोमीटर तक की ऊंचाई तक फैला हुआ है। दूसरा मंडल हमने बताया 50 किलोमीटर तक की ऊंचाई तक फैला हुआ है। तीसरा मंडल कहाँ तक फैला हुआ है, इस चीज़ को आप जानते हैं? नहीं जानते होंगे। ये 88 किलोमीटर यानी 50 से 88 किलोमीटर तक की फैली हुई क्षेत्र को हम लोग बोलते हैं मध्य मंडल। तो मध्य मंडल में क्या होता है बच्चों, जैसे जैसे ऊंचाई ऊपर आप जाइएगा पृथ्वी से ऊपर, और मध्य मंडल से जैसे आप ऊपर जाइएगा ना, तो यहाँ पे क्या होता है, टेम्परेचर भी गिरता जाता है, यानी कि यहाँ पे टेम्परेचर फिर गिरने लगेगा। जैसे हमने बताया था आपको कि क्षोभ मंडल में क्या होता है, टेम्परेचर गिरता है, समताप मंडल में टेम्परेचर क्या होता है, वो स्थिर रहता है यानी कांस्टेंट रहता है, और यहाँ फिर मध्य मंडल में क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ यानी गिरने लगेगा, यानी कि वो लो होने लगेगा। ठीक है, इतनी चीज़ें याद रखना है आपको। इसी में एक, इसी मंडल में क्या होता है जानते हैं, एक बादल का प्रकार है नॉक्टिक्यूसेंट, नॉक्टिक्यूसेंट क्लाउड जिसको बोलते हैं ना बादल, वो इसी मंडल में पाया जाता है, मध्य मंडल में ही। आपसे अगर बहुत ज़्यादा डीप पूछेगा क्वेश्चन तो यही पूछेगा, नोक्टी जो है ना क्ल्यूसेंट, ये बादल कहाँ पाया जाता है, यानी कि ये जो आपका क्लाउड है ये कहाँ पाया जाता है, किस मंडल में पाया जाता है, तो ये मध्य मंडल में पाया जाता है। इस बात को ध्यान में रखिएगा, अगर बहुत डीप पूछेगा तो यही क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे। दूसरी चीज़ें इसमें याद रखिएगा कि इसी में उल्का पिंड जो होता है ना, यहाँ पे आके जल जाता है। आखिर उल्का पिंड होता क्या है, इसको अब देख लीजिए। ये आप जानते हैं सन है हमारा, सन के हमारे चारों तरफ क्या होता है बच्चों, सभी जो ग्रह हैं यही सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाता है। आपने फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ा होगा। आप देखिएगा उल्का पिंड जो होती है ना बच्चों, ये आप देखिए क्षुद्र ग्रह जो आप देखते हैं मंगल और बृहस्पति ग्रह है, उसके बीच में आप देखिएगा क्षुद्र ग्रह पाया जाता है। इसी से क्या होता है बच्चों, ये जो क्षुद्र ग्रह है ना, कभी-कभी ये अपने जो कक्ष है इससे हटकर ये निकल कर क्या होता है, किसी अन्य कक्ष में डूब जाता है, और ये कभी-कभी पृथ्वी के कक्ष में डूब जाता है, यानी पृथ्वी के निकट आ जाता है। तो निकट जब आने लगता है ना, तो पृथ्वी के चारों तरफ आप जानते हैं कि वायुमंडल की एक संरचना फैली हुई है जो हम अभी बता रहे हैं आपको। तो इसी में मध्यमंडल तीसरा मंडल है इसके वायुमंडल में। तो इसमें क्या होता है ना, जब ये मध्य मंडल में उल्का वहाँ से गिर के हुए हट के निकलता है, तो उल्का वही होता है ना, पत्थर उत्थर, यानी कि छोटे छोटे कणों का एक पार्ट होता है, ठीक है, और ये बहुत बड़ी संख्या में होता है। एक उल्का पिंड जो है ना, कभी-कभी आप देखिएगा इतनी बड़ी संख्या होती है ना कि वो एक शहर को भी मतलब ध्वस्त कर सकता है अगर गिर जाए तो, ठीक है। पृथ्वी पे अगर टक्कर खा जाए तो एक शहर को भी वो ख़त्म कर सकता है, इतनी बड़ी उसकी संख्या यानी आकार होता है। यही उल्का पिंड जब आता है ना बच्चों, तो पृथ्वी पर पहुंचते पहुंचते ये मध्य मंडल में जैसे पहुंचता है ना, यहाँ पे क्या होता है, ये जलने लगता है और यहीं पे ये जल के ख़त्म हो जाता है। यही भाग्य अच्छा है पृथ्वी के लिए कि उल्का पिंड मध्य मंडल में ही आकर जल जाता है या ख़त्म हो जाता है। अगर वो पृथ्वी पे आके गिरे ना बच्चों, तो एक बात जान लीजिए कि पृथ्वी पे हो सकता है कि जीवन ही मतलब बहुत ही दिक्कत में गुजरना प्रारंभ हो। और जिस एरिया में मान लीजिए पृथ्वी का इस हिस्से पे आके ये टकरा जाए उल्का पिंड, तो जानते हैं इस हिस्से का पूरा एकदम आबादी ही खत्म हो जाएगा, यानी खत्म हो जाएगा। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा कि उल्का पिंड कहाँ आके जल जाता है और उल्का पिंड होता क्या है, इस बात को हमने बताने का प्रयास किया है। तो इतनी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, ये मध्यमंडल में ही आके जल जाता है। तो इससे संबंधित जो मेन चीज़ें थी ना, उसको हम समझा दिए। अब आ जाइए अगला मंडल होता है आयन मंडल। ये चौथा मंडल है जो हमने आपको बताया कि पृथ्वी के वायुमंडल की पाँच पांच परत है, जिसमें चौथा मंडल आपका आयन मंडल है। इसी को अगर आप बोलना होगा ना, अगर टेक्निकली आपको फंसाना चाहेगा एग्जामिनर तो वो फंसा देगा कि बाह्य मंडल किसको बोलते हैं, तो यही आयन मंडल का नाम होता है बच्चों, बाह्य मंडल। तो आयन मंडल में क्या होता है बच्चों, ये कहाँ तक फैली हुई होती है, तो ये अट्ठासी किलोमीटर से 400 किलोमीटर तक की फैली हुई चादर होती है, जिसको हम लोग आयन मंडल बोलते हैं। उसमें देखिए इसी को बाह्य मंडल बोलते हैं। तीसरी इसमें क्या होती है कि ऊंचाई इसमें जैसे जैसे बढ़ेगा ना, वहाँ पे तापमान भी बढ़ने लगेगा। यानी सीधा मतलब ये समझिए, ये जो पृथ्वी है आपकी, इसके पहले परत को हम लोग क्या बोले, तो पहले परत को हमने बोला कि क्षोभ मंडल है, दूसरा परत आपका समताप मंडल है, तीसरा परत आपका क्या था, मध्य मंडल है, और चौथा आपका आयन मंडल है। ठीक है, तो आयन मंडल वाला जो परत है ना बच्चों, इसी में क्या होता है कि इसकी जो जैसे जैसे आप यहाँ पे पहुँचिएगा, यानी कि यहाँ की जो टेम्परेचर है, आयन मंडल की टेम्परेचर, वो बढ़ जाती है, यहाँ पे तापमान बढ़ने लगता है। ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना है आपको। और ये कहाँ से कहाँ तक फैली हुई है, तो अट्ठासी से 400 किलोमीटर तक की फैली हुई जो पट्टी है वायुमंडल की, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, आयन मंडल बोलते हैं। ठीक, इतनी चीज़ें याद रखनी है आपको। अब देखिए आयन मंडल में आपसे क्वेश्चन बहुत अंदर तक अगर पूछना होगा तो आपको बोलेगा कि एक बात बताइए कि आयन मंडल में कहाँ पे सबसे ज़्यादा लंबा वेग होता है, कहाँ मध्यम होता है और कहाँ शॉर्ट वेग होता है। तो उसको देखिए अब हम समझाते हैं आपको। ये जो पृथ्वी था, फिर से समझिएगा, देखिए हम बहुत बार मैप बना रहे हैं तो इसका रीज़न यही है कि आपको याद करा दें यहीं पे, आपको बाद में देखना भी ना पड़े। तो इसके पहले मंडल, दूसरा मंडल और तीसरा मंडल ये हो गया, ये मध्य मंडल हो गया आपका, ये आपका क्या हो गया, तो ये समताप मंडल और ये क्षोभ मंडल हो गया, और ये हो गया आपका क्या, आयन मंडल। तो इसको नाम दीजिए, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया। तो आयन मंडल जो होता है ना, ये डी जो है ना, यहीं से ब्लॉक डी से शुरू होता है ये, और डी से शुरू होके ये जी तक जाता है। तो आपको पूछेगा कि डी ब्लॉक में लंबा वेग कहाँ पे पाया जाता है, आपको यही बोलेगा लंबा वेव, जो वेव तरंगें होती है ना, जो पृथ्वी से आप जानते होंगे, नहीं जानते तो हम आपको बताते हैं, पृथ्वी से कुछ होती है ना, जो आज के वैज्ञानिक जो हैं कुछ वेव तरंग भेजते हैं ऊपर, ठीक है, जो कि वायुमंडल में वो भेजते हैं। तो यही जो वेव तरंग जाती है ना ऊपर बच्चों, जो सबसे लंबा वेग होता है, वेव तरंग होता है ना, वो डी का होता है। दूसरा होता है, दूसरा जो लंबा वेव तरंग यानी मध्य वेव तरंग जो जिसको बोलते हैं हम लोग, वो होता है डी के बाद क्या होता है, ई का होता है। और तीसरा जो होता है ना वो एफ का होता है, यानी सबसे छोटा आपको बोलेगा वेव तरंग क्या होता है, तो वो होगा एफ में। और जी जो होता है ना उसकी चर्चा अभी नहीं कीजिए, उसको ज़्यादा आपको दिमाग भी नहीं लगाना है, लेकिन इतनी चीज़ें याद रखनी है आपको कि जो सबसे लंबा वेव तरंग जहाँ होता है वो डी में होता है। उसके बाद ई में क्या होता है, मीडियम वेव तरंग होता है, और ये जो है आपका एफ जो है उसमें शॉर्ट वेव तरंग पाया जाता है और ये आयन मंडल का ही हिस्सा है यानी पार्ट है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। और आयन मंडल इसको बाह्य मंडल भी बोलते हैं इसको। तो आयन मंडल में एक चीज़ और याद रखिएगा कि इसको आयन मंडल इसलिए बोलते हैं ना बच्चों, इस मंडल में देखिएगा पॉजिटिव और निगेटिव दोनों तरह के चार्ज यहाँ पे उपलब्ध होते हैं या पाए जाते हैं, इस वजह से इसको बोला जाता है। तब तो आप देखिएगा जो पृथ्वी से जाने वाली वेव तरंग है वो वहाँ पे जाके मतलब परिवर्तित होती है और फिर वापस आती है। जैसे ये मान लीजिए यह पृथ्वी है आपका, यहाँ से कोई वेव तरंग गई और फिर ये वापस आती है, जो सबसे ऊपर जाएगी यानी कि जिसको आप बोल सकते हैं कि बृहद यानी कि बहुत बड़ा या सबसे लंबा वेव तरंग, तो वो डी में जाती है, फिर ई में जाती है, वो मध्य हो गई, और एफ में जो गई वो शॉर्ट हो गई, ठीक है। इतनी याद चीज़ों को रखनी होगी और इसको याद रखिएगा, ठीक। उसके बाद जो आता है अंतिम मंडल है बहिर्मंडल। तो बहिर्मंडल यानी कि वायु, आपसे बोलेगा वायुमंडल का सबसे ऊपरी हिस्सा कौन होता है, तो बहिर्मंडल होता है। और आपसे बोलेगा सबसे निकट यानी नीचा वाला, नीचे वाला हिस्सा कौन होता है, तो आप बोलिएगा कि देखिए वो क्षोभ मंडल होता है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखिए। और मध्य मंडल जो होता है वो वायुमंडल के मध्य भाग में पाया जाता है। तो बहिर्मंडल के बारे में बोला जाता है ना बच्चों, ये आयन मंडल से ऊपर होता है। तो ये तो आप जानते ही हैं, आयन मंडल या बाह्य मंडल के ऊपर कौन होता है, तो बहिर्मंडल होता है। उसके बाद इसमें ये याद रखिए, ये मंडल जो होता है ना, ये 400 किलोमीटर के ऊंचाई से शुरू होता है और ये इसकी जो सीमा है ना वो अंत नहीं है। इसके बारे में कहा जाता है ये बहुत दूर तक फैली हुई पट्टी है और लगभग लगभग आपको बता दें 1000 किलोमीटर तक के ऊंचाई तक फैले हुए पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, बहिर्मंडल बोलते हैं। ये अप्रोक्स आपको बताया, लेकिन 400 से ऊपर आपको जो भी नजर आए तो वही सर सही करके आइएगा, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखना है कि 400 किलोमीटर से ये जो मंडल है ये शुरू होता है और इसका अनंत है, यानी इसके बारे में कोई ये ऑथेंटिक रूप से नहीं कह सकते कि ये इतना ही दूर तक फैला हुआ है, ठीक। दूसरी बात, इसी में हाइड्रोजन और हीलियम गैस पाया जाता है। आपको हमने बताया था जब हम पहला चैप्टर पढ़ा रहे थे तो उसमें हम बताए थे, ये आपका जो मान लीजिए कि आपका जो पृथ्वी है तो इसके पहले पार्ट में हमने बताया था आपको कि जो आपका पहला पार्ट है यानी कि जिसको हम लोग क्षोभ मंडल बोले, तो हम आपको वहीं पे बताए थे जो जो पृथ्वी यानी वायुमंडल में जो जो मतलब भारी गैस है वो पृथ्वी के निकट होता है और जो हल्का होगा वो ऊपर होगा। तो उसी में हम बताए थे बच्चों कि नाइट्रोजन है या ऑक्सीजन है, तो ये सब गैस कहाँ है बच्चों, तो ये ये सी ओ टू है, तो ये यानी कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, आपसे पूछेगा ये सब पृथ्वी के सबसे नीचे पाया जाता है यानी कि नीचे वाले मंडल में। वो कहाँ बच्चों, तो क्षोभ मंडल में। और आपको बोलेगा सबसे हल्का गैस कहाँ पाया जाता है, तो वो पृथ्वी के सबसे ऊपरी वाले हिस्से में जिसको बहिर्मंडल बोलते हैं वहाँ पे पाया जाता है। और आपको हमने बताया था हाइड्रोजन और हीलियम सबसे हल्का गैस है जो कि हमारे वायुमंडल में पाया जाता है, आप जानते हैं। तो वो कहाँ पाया जाएगा? तो वो सबसे ऊपर वाले हिस्से में, यानी बाह्यमंडल, बाह्यमंडल के ऊपर बहिर्मंडल में पाया जाता है। इतनी चीज़ें याद रखनी है आपको कि हीलियम और हाइड्रोजन गैस जो है हल्का गैस होने की वजह से ये हमारे पृथ्वी से बहुत दूर है, यानी कि वायुमंडल में ये बाह्यमंडल में पाया जाता है। इसमें उपग्रह मौजूद होते हैं। उपग्रह का मतलब आप सोच रहे होंगे, एक होता है ग्रह, एक होता है उपग्रह। कुछ उपग्रह ऐसे होते हैं ना बच्चों जो कि मानव द्वारा निर्मित हैं, यानी कि अप्राकृतिक हैं, कुछ प्राकृतिक है। प्राकृतिक में चंद्रमा वगैरह आप जानते हैं, ये सब भी ऊपर उपग्रह है। उसी तरह कुछ अप्राकृतिक है जिसको मानव के द्वारा निर्मित किया गया, जिसमें इनसेट है, जी सेट है, ये सब उपग्रह जिसका निर्माण मानव ने अपनी सुविधा के लिए किया है। तो वो उपग्रह कहाँ पाया जाता है? तो वो आप याद रखिएगा बहिर्मंडल में पाया जाता है। उसके बाद इसी मंडल में देखिएगा ओरोरा, जिसको बोलते हैं ध्रुवीय ज्योति जैसी घटनाएं भी मौजूद होती है। ध्रुवीय ज्योति वाली घटना जो है ना, इसको बहुत इंपॉर्टेंट मान के आप याद रख लीजिएगा। यहाँ से प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं कि ध्रुवीय ज्योति या अरोरा कहाँ पे पाया जाता है, तो आप बोलिएगा देखिए अरोरा या ध्रुवीय ज्योति ये हमारे वायुमंडल के सबसे उच्चतम मंडल में पाया जाता है, यानी कि वो बहिर्मंडल में पाया जाता है। अब इसको देखिए, इस बात को ध्यान में रखिएगा, अरोरा यानी कि जो ध्रुवीय ज्योति है ना बच्चों, इसको उत्तर में कुछ और नाम से जाना जाता है और दक्षिण में कुछ और, यानी उत्तर ध्रुव में इसका नाम अलग होता है। उत्तर ध्रुव में इसको बोलते हैं ना बच्चे अरोरा बोरियोलिस, और दक्षिण ध्रुव में बोलते हैं अरोरा ऑस्ट्रियोलिस, ठीक है। यानी दक्षिण मतलब नीचे वाले हिस्से में इसको अरोरा ऑस्ट्रियोलिस और ऊपर वाले हिस्से में अरोरा बोरियोलिस बोलते हैं, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखिएगा, याद कर लीजिएगा। बोरियोल, बोरियालिस या बोरियोलिस और अरोरा दक्षिण वाले हिस्से को अरोरिया, अरोरा ऑस्ट्रियोलिस कहते हैं, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको जो vayumandal ki sanrachna है उससे संबंधित याद रखनी है, उतनी चीज़ों को समझना है, बाकी आपका काम हो जाएगा। और यही क्वेश्चन आपसे पूछा भी जाएगा। इससे ऑब्जेक्टिव जो बनेंगे वह भी हमने आपको डिस्कस किया, और उसको ऑब्जेक्टिव को ध्यान में रखिएगा बच्चों कि क्या-क्या आपसे ऑब्जेक्टिव बन सकता है। अब देखिए सब्जेक्टिव क्या बन सकता है, तो सब्जेक्टिव में आपको पूछेगा वायुमंडल की, आपसे पूछ सकता है वायुमंडल की, आप ध्यान में रखना है आपको कि vayumandal ki sanrachna के बारे में चर्चा करें विस, या विस्तृत विवरण दें या वर्णन करें। आपसे क्वेश्चन होगा बच्चों कि vayumandal ki sanrachna का वर्णन करें, पहला क्वेश्चन इससे यही बनेगा। तो उसका उत्तर जो आप लिखिएगा, जितनी चीज़ें अभी हम बताएं उतनी चीज़ों को लिख लीजिएगा, जो चीज़ें हमने नहीं लिखा था, जो चीज़ें हमने आपको समझाया है उस चीज़ को बना लीजिएगा। उसके बाद आप vayumandal ki sanrachna आप जब दिखाइएगा तो ये पृथ्वी बनाइएगा, उसके ऊपर वाले पांच हिस्से को बनाइएगा, और पांचों का नाम हमने जो बताया था आपको, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, और उसके बाद क्या बताए थे, बाह्य मंडल या बहिर्मंडल, बाह्य मंडल माफ़ कीजिएगा आयन मंडल इसको बोलते हैं, और सबसे ऊपर वाले हिस्से को हमने बहिर्मंडल बोला था। तो इसी तरह आप बना दीजिएगा, या आप मान लीजिए पृथ्वी नहीं बनाते हैं तो इस तरह का गोला बनाते जाइएगा और इस तरह का उसमें नाम लिखते जाइएगा। कैसे नाम लिखिएगा तो वह अभी अभी हम दिखा देते हैं।
चूँकि ये मैपिंग मैप मैप आपको बनाना पड़ेगा, चूँकि आप किसी अन्य सब्जेक्ट के नहीं बल्कि आप ज्योग्राफी के बच्चे हैं, तो ज्योग्राफी वाले बच्चों से ये मतलब भरोसा किया जाता है कि वो मैप का ज़रूर इस्तेमाल करें, ठीक है। इसमें यही याद रखना है जो कि आपको नाम हमने लिख दिया है, पहला क्षोभ मंडल, दूसरा समताप मंडल, इसी तरह बनाइएगा, मध्य मंडल, तीसरा आयन मंडल और जो अंतिम है पांचवा वो है बहिर्मंडल। तो इसी तरह आप लिख दीजिएगा, ऊपर से नीचे इसी तरह डायग्राम बना दीजिएगा, तो इससे क्या होगा कि आपको अच्छा नंबर मिलेगा। दूसरी चीज़ें उसमें इंट्रोडक्शन में आप बताइएगा कि प्रारंभ में पृथ्वी बहुत गर्म थी, जिससे जैसे जैसे ठंडा हुई तो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के ही कारण इसके चारों ओर वायुमंडल का निर्माण हुआ और इसी में वायुमंडल के पांच संरचनाएं पाई जाती हैं, जो कि पहली है क्षोभ मंडल, दूसरा समताप मंडल, तीसरा मध्य मंडल और चौथा जो आपने बताना है वो आयन मंडल और पांचवा आपको बताना है बहिर्मंडल है। तो ये चीज़ लिखिएगा। उसके बाद बोलिएगा कि इनके बारे में अब हम लोग विस्तृत अध्ययन इस प्रकार करते हैं या इनका चर्चा हम लोग निम्न रूप से करते हैं। तो उसके बाद नीचे जितनी चीज़ें हमने बताई उतनी चीज़ें लिख दीजिएगा, तो ये आपका बहुत ही अच्छा आंसर होगा। और जो चीज़ हम बोल देते हैं ना, जो आपको लिख के नहीं बता रहे हैं, तो उनको आप ज़रूर अपने कॉपी में लिख लिया कीजिए, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन बनेगा भी और यही तरीका होता है जो आप लिखेंगे तब, ठीक है। इन चीज़ों को ध्यान में रखना है आपको और इन चीज़ों को लिख दीजिएगा तो आपको बेहतरीन नंबर मिलने वाला है, आपको टेंशन नहीं लेना है। लेकिन हाँ, आपको एक चीज़ और बता दें कि आप अगर पहली बार हमारे चैनल से जुड़े होंगे तो पिछली वीडियो को ज़रूर देखिएगा, तो ये वीडियो आपको और आसानी से समझ में आएगा, क्योंकि वहाँ पे गैसेस के बारे में हमने बताया था, जलवाष्प के बारे में बताया था, तो वो चीज़ें यहीं से लिंक है। तो वो चीज़ को समझने के लिए इन चीज़ों को मतलब उन चीज़ों को समझ के ही इन चीज़ों को आप समझ पाइएगा, इस वीडियो को समझ पाइएगा ज़्यादा, तो इसलिए उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको नहीं मिले वीडियो तो आप प्लीज़ कमेंट में लिंक मांगिएगा तो हम लिंक डाल देंगे, यानी video link आप लिखिएगा तो हम वहाँ पे वीडियो का लिंक डाल देंगे, आप उसको देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको वीडियो पसंद आया या नहीं। हमने बहुत ही आसान भाषा में आपको समझाने का प्रयास किया है और उन चीज़ों से आपको समझ में भी आया होगा। अगर समझ आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसी तरह आप साथ बनाए रखिए। बाकी अगली वीडियो में हम लोग फिर नए चैप्टर के साथ आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।